मेरे प्यारे भाई एवं बहनों, आपका अपना चैनल KS education point. तो आज हम लेके आए दोस्तों बाबर के बारे में, जो परीक्षा में बार बार पूछा जाता है। कोई भी ऐसा एग्जाम ना हो दोस्तों जिसके जो जिससे जो है क्वेश्चन जो है बाबर से क्वेश्चन ना पूछता हो। तो आज लेकर आए दोस्तों फॉर ऑल COMPETITIVE EXAM के लिए दोस्तों टॉप thirty one sorry thirty three question हम दोस्तों लेकर आए हैं जो परीक्षा में बार बार पूछा जाता है। तो चलते हैं दोस्तों हम जो है पहला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों आपके स्क्रीन पर यह है कि बाबर का जन्म 14 फरवरी आपको जो है चौदह सौ तिरासी ईस्वी को कहाँ पर हुआ था। तो बहुत ही अच्छी क्वेश्चन है दोस्तों, आपको बार बार कहते हैं दोस्तों कि बाबर के बारे में दोस्तों इससे ज़्यादा आपको कहीं नहीं पूछने वाला है। बस दोस्तों आज का जो है हम टॉनिक लेके आए हैं दोस्तों, जो आपके जो एग्जाम के लिए दोस्तों हर एग्जाम के लिए भी, भी आई है। तो थर्टी थ्री क्वेश्चन जो हम लेके आए दोस्तों बाबर से जो है संबंधित प्रश्न जो आपके लिए कोई भी एग्जाम ना जो हो दोस्तों हो जाए उसमें आपको इससे ज़्यादा बाहर पूछने वाला नहीं है। तो चलते हैं दोस्तों आज के जो है टॉनिक को जो है हम स्वीकार करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर जो लेकर आए दोस्तों, तो पहला देखते यहाँ पर जो क्वेश्चन दोस्तों बनता है दो क्वेश्चन कि बाबर का जन्म कब हुआ था। तो देखना दोस्तों जब हुआ हुआ था तो बाबर का जन्म हुआ था आपको जो है चौदह फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी को। देखो यहाँ पर देखना दोस्तों आपको याद करने का सबसे बड़ा ट्रिक है कि आप ये याद कीजिएगा कि कै फरवरी है तो चौदह फरवरी और चौदह चौदह सौ तिरासी ईस्वी को इनका जो है जन्म हुआ था। और दोस्तों कहाँ पर हुआ था तो ऑप्शन नंबर हो जाए दोस्तों आपको जो है डी यानी कि जो है फरगान में। कहाँ दोस्तों तो फरगाना में जो है इनका जो है बाबर का जन्म हुआ था चौदह फरवरी और चौदह सौ तिरासी ईस्वी को हुआ था दोस्तों। तो हमें जो है दोस्तों हमें इतना दोस्तों उम्मीद है दोस्तों कि जो है वीडियो आपको अच्छा लगता होगा दोस्तों। तो वीडियो को दोस्तों लाइक करना ना भूलिए दोस्तों, अभी लाइक कीजिए दोस्तों और जो है हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो लाइक करना ना भूलिए दोस्तों, वीडियो को जो है लाइक जरूर कीजिए। फिर देखना आगे जो है दो नंबर में बाबर के पिता का नाम क्या था। तब बाबर के पिता का नाम दोस्तों आप टॉनिक की तरह दोस्तों आपको याद करना है, जैसे टॉनिक पिता है ना सुमंत्र होता रोग, उसी तरह से जो है इस ये हम जो लेके आए आज का टॉनिक। बशर्ते वीडियो को पूरा देखेगा दोस्तों, एक क्वेश्चन आपको जो है छूट गया दोस्तों आपको जो है प्रॉब्लम में डाल सकता है। तब बाबर के पिता का नाम क्या है, तो बाबर के पिता का नाम दोस्तों आप जो है उमर शेख मिर्जा खां। क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या दोस्तों option number C Umar Sheikh Mirza Khan जो है इनका पिताजी का नाम था। फिर देखना है तीसरा नंबर में बाबर के माता का क्या नाम था दोस्तों। तो बाबर के माता का नाम था ऑप्शन नंबर ए यानी दोस्तों हो जाएगा बाबर का पिता माता का नाम है कुतलुग निगार खानम। क्या दोस्तों तो है कुतलुग निगार खानम जो दोस्तों इनका जो है बाबर जी के जो है माता का नाम था।
फिर देखना है चार नंबर में निम्न में से जो है किसने जब 8 जून चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में फरगाना राज्य का उत्तराधिकारी प्राप्त किया तब उनकी उम्र मात्र बारह साल की बारह बारह बा, मात्र बारह साल का था। तो वो कौन थे? तो ऑप्शन नंबर ए यानी जो है बाबर थे। कौन थे? बाबर थे। यहाँ पर तीन क्वेश्चन आपको याद करना है कि पहला नंबर पूछेगा आपको जो है बाबर ने जो है राजगद्दी पर कितने उम्र में बैठे थे? तो बाबर ने राजगद्दी पर आपको जो है मात्र बारह साल की उम्र में बैठे थे। और कब बैठे थे? तो आठ जून आपको जो है चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में कब हुआ था? तो चौदह सौ चौरानवे यानी आठ जून उन्हें जो है चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में जो है बाबर जो है राजगद्दी पर बैठे थे। फिर देखना है पाँच नंबर में बाबर ने काबुल पर कब कब्जा किया था? तो बाबर जो थे वो जो है काबुल जो है एक जो है विकसित जो विकसित जो है शहर था उसे जो है अपना जो है कब्जा कर लिए थे। तो वो कब्जा कौन कब किए थे? तो आपको हो जाएगा आंसर में ऑप्शन नंबर बी यानी जो है पंद्रह सौ चार ईस्वी में जो है बाबर ने जो है काबुल पर कब्जा कर लिए थे। फिर देखना है छः नंबर में बाबर मूल रूप से कहाँ का शासक थे? तो हम कह सकते दोस्तों जो है बाबर जो है मूल रूप से दोस्तों कहाँ के शासक थे? तो आपको जो है फरगाना के शासक थे। कहाँ थे? यानी कि इनका जो जन्म हुआ था फरगाना में ही हुआ था और जो है ये जो मूल जो शासक थे वो कहाँ के शासक थे? तो फरगाना के ही शासक थे। फिर देखेंगे आगे जो है सात नंबर में बाबर ने बादशाह की उपाधि कब धारण किया था? तो बाबर ने जो है बादशाह की उपाधि धारण किया दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी जो है पंद्रह सौ सात ईस्वी में जो है बाबर ने आपको जो है बाबर ने जो है आपको जो है बादशाह के जो उपाधि धारण किए थे। फिर देखना आठ नंबर में गुलबदन बेगम किसकी पुत्री थी? तब गुलबदन बेगम थी पुत्री आपको दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी जो है बाबर, यानी कि हम कह सकते दोस्तों कि जो है गुलबदन जो बेगम जो थे किनके पुत्री थी? तो आपको जो है यानी कि जो बाबर के बेगम पुत्री थी। ऐसा क्वेश्चन पूछता था जो है कि बाबर के बेटी क्या नाम था? तो बाबर की बेटी की एक पुत्री थे, उन पुत्री का नाम था गुलबदन बेगम नाम था। फिर देखना है नौ नंबर में बाबर का पूरा नाम क्या था? तो बाबर का पूरा नाम दोस्तों आपको जो बहुत जितना भी क्वेश्चन बता रहे दोस्तों आपको जो बहुत ज़्यादा भी आई है। बाब एक क्वेश्चन ये वीडियो देखने के बाद दोस्तों हम आपसे इतना सौ परसेंट दोस्तों हम जो बाधा दिलवाते हैं कि आपको जो है बाबर से क्वेश्चन एक भी छूटने वाला नहीं है। हम आपको जो है सौ परसेंट जो है दोस्तों बाधा दिलवाते हैं कि ये वीडियो देख लीजिए, आपको बाबर से कहीं भी क्वेश्चन आपको उठा के दे देगा दोस्तों, कोई भी एग्जाम में आपको जो छूटने वाला नहीं है। बस वीडियो को पूरा देखेगा, एक एक क्वेश्चन का जो है वीडियो को देखना पड़ेगा। और देखने के बाद दोस्तों वीडियो को शेयर करना ना भूले। अभी तक मेरे चैनल को जो है आप लोग नए हैं दोस्तों तो नीचे जो है लाल कलर का सब्सक्राइब लिखा होगा, आप जो सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे नया नया वीडियो जो भी अपलोड करे वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो जो है दोस्तों आज मेरे तो अभी तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो सबसे पहले जो है वीडियो को जो है लाइक करना कीजिए और उसके बाद जो है वीडियो को हम जो है क्लास को जो है आगे बढ़ाते हैं। तो देखना है बाबर का पूरा नाम था दोस्तों, आपको जो है बाबर का पूरा नाम था ऑप्शन नंबर डी जो है क्या हो जाए दोस्तों, तो बाबर का पूरा नाम था जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर का नाम था। तो बाबर का पूरा नाम था जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर जो है बाबर का नाम थे।
फिर देखना है दस नंबर में मुगल वंश का संस्थापक कौन थे? तो मुगल वंश के संस्थापक थे दोस्तों आपसे ऑप्शन नंबर बी यानी दोस्तों बाबर थे। कौन थे? तो मुगल वंश के संस्थापक कौन थे? तो मुगल वंश के संस्थापक थे आप जो बाबर थे। यानी कि हम कह सकते हैं दोस्तों मुगल वंश की स्थापना किसने किए थे? तो मुगल वंश की स्थापना किए थे बाबर नहीं किए थे। आपको इस क्वेश्चन पढ़ने के बाद दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद कहीं भी बाबर के क्वेश्चन आने पर दोस्तों आपको नहीं छूटने वाला। बशर्ते वीडियो को जो बार बार आपसे एक ही रिक्वेस्ट करते हैं दोस्तों कि वीडियो को जो है पूरा देखिएगा। फिर ग्यारह नंबर देखेंगे पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में बाबर ने किस वंश के शासक जो है परास्त कर मुगल साम्राज्य की नींव रखी थी? हम कह सकते हैं जो है पंद्रह सौ छब्बीस में जो है बाबर ने कौन से जो है शासक किस वंश के शासक था दोस्तों, उन्हें जो है हरा दिया गया था। हराने के बाद जो है मुगल साम्राज्य मुगल साम्राज्य पर जो है अपना बैठक बना लिया था, यानी कि जो है नींव रख दिया था। फिर देखें दोस्तों आप जो है ऑप्शन नंबर डी यानी दोस्तों लोधी वंश को, अगर इसको हम कह सकते हैं दोस्तों कि जो है जो पंद्रह सौ छब्बीस में लड़ाई हुआ था वो बाबर और लोधी वंश के बीच में जो है पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में लड़ाई हुआ था। उसके बाद जो है मुगल साम्राज्य पर जो है बाबर ने जो है नींव रख दी थी। फिर देखना बारह नंबर में बाबर ने भारत पर पहला आक्रमण कब किया था? तो बाबर ने जो है भारत पर आक्रमण किया था वो सबसे पहले वो ऑप्शन नंबर डी यानी जो है पंद्रह सौ उन्नीस ईस्वी में किया था। कब किया था? तो पंद्रह सौ उन्नीस ईस्वी में जो है बाबर ने आपको जो है भारत पर जो है सबसे पहला जो है आक्रमण किए थे। फिर देखना तेरह नंबर में बाबर ने पहली बार पश्चिम से कहाँ होकर भारत में प्रवेश किए थे? हम कह सकते हैं जो है बाबर जो भारत में आए थे तब पश्चिम से यहाँ होकर आए थे दोस्तों, तब वो कौन सा जो है ऐसा शहर था, कौन सा ऐसा राज्य है जहाँ से होकर वो भारत आए थे? तो ऑप्शन नंबर सी यानी दोस्तों हम कह सकते हैं पंजाब, यानी कि पंजाब से होकर जो है भारत ने बाबर जो है जो है प्रस्थापित किए थे, यानी कि दोस्तों आए थे। यानी कि जो है चौदह नंबर में भारत पर आक्रमण हेतु किसने बाबर को निमंत्रण नहीं भेजा था? यानी कि हम कह सकते दोस्तों जो है भारत पर जो है आक्रमण हेतु किसने जो है बाबर को जो है निमंत्रण नहीं भेजा था? तो हो जाएगा दोस्तों आपको जो है ऑप्शन अब चौदह के ऑप्शन नंबर डी यानी कि चंदेली का शासक जो है मेदिनी राय। कौन थे? तो चंदेली के शासक थे मेदिनी राय, जो उनका जो है निमंत्रण नहीं भेजा था, तभी उनको जो है भारत पर जो है आक्रमण करने के लिए चल आए थे। फिर देखना है पंद्रह नंबर में पानीपत की प्रथम लड़ाई किसके बीच हुई थी? तो अभी आपको बताया दोस्तों पंद्रह सौ जो है आपको जो है छब्बीस ईस्वी में जब लड़ाई हुआ था आपको जो है उसी समय दोस्तों आपको जो है इब्राहिम लोदी और जो है बाबर के युद्ध लड़ा गया था, पहला लड़ाई लड़ा गया था, तब उसमें जो है बाबर ने जीत मिली थी। तो जो है सम्राट वंश के जो है इस पर जो है नींव रख दिए थे। तो फिर फिर यहाँ पर जो क्वेश्चन आया था आपको जो है पूछता है, बार बार क्वेश्चन पूछता है आपको जो है पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ था, पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था वो किन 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 के बीच हुआ था? आपको जो है बाबर और इब्राहिम लोदी के जो है इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था, जिसमें जो है बाबर की जीत हुई थी और इब्राहिम लोदी की हार हुई थी। फिर देखना है आगे जो है सोलह नंबर में पानी जो है पानीपत की प्रथम लड़ाई कब लड़ी गई थी? तो आपको बताएं दोस्तों को जो है पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में, यानी दोस्तों कब हुआ था? तो पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में जो है पानीपत के प्रथम लड़ाई हुआ था। अगर दोस्तों इसके पानीपत के जितना भी लड़ाई हुआ था दोस्तों उसमें जो है आपको जो है अगर ट्रिक की जो देखना चाहते हैं दोस्तों तो मेरा जो ऑलरेडी जो दोस्तों यूट्यूब पर मैं जो है ट्रिक जो है चढ़ा हुआ है, आप जाकर ट्रिक दोस्तों देख सकते हैं। इसके नीचे डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक दे देंगे दोस्तों, वहाँ पर जाकर आप सारा के सारा ट्रिक देख सकते हैं कि जो हम जो है कितना ट्रिक बनाए हैं। और देखते दोस्तों आपको जो है पच्चीस से तीस के ट्रिक हम बना बनाए हैं जो आपके लिए जो है बहुत ज़्यादा और एग्जाम जो है और दोस्तों TIMETIPE EXAM के लिए लाभदायक होगा। फिर देखना है आपको जो सत्रह नंबर में इब्राहिम लोदी को जो हराकर बाबर ने किस वंश की नींव रखी थी? तो आपको किस वंश की रखी थी? तो आपको जो है मुगल वंश की नींव रखी थी। फिर देखना है अठारह नंबर में खानवा का युद्ध कब और किसके बीच लड़ा गया था? तो खानवा का युद्ध दोस्तों आपको जो है लड़ा गया था वो ऑप्शन नंबर बी यानी जो है पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में बाबर और राणा सांगा के बीच लड़ा गया था। किसके बीच? तो बाबर और राणा सांगा के बीच जो है लड़ाई लड़ा गया था वो खानवा का युद्ध लड़ा था। कब लड़ा गया था? तो पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में जो आपको जो है दोस्तों पानीपत की लड़ाई प्रथम युद्ध था और दूसरे नंबर में आपको जो है खानवा का युद्ध लड़ा गया था पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में जो बाबर और राणा सांगा के बीच लड़ा गया था। फिर उन्नीस नंबर में पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में बाबर और मेदिनी राय के बीच जो है हुआ हुआ युद्ध ये किस नाम से भी जाना जाता है? इस नाम का नाम दोस्तों आपको जो है आंसर हो जाएगा चंदेली की युद्ध। यानी कि हम कह सकते हैं दोस्तों कि चंदेली की युद्ध कब लड़ा गया था? तो चंदेली की युद्ध दोस्तों आपको जो है पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में लड़ा गया था और किसके किसके बीच? तो आपको जो है बाबर और बाबर और मेदिनी राय के बीच जो है जो है चंदेली का युद्ध लड़ा गया था पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में। फिर देखना है बीस नंबर में घाघरा का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में किसके बीच लड़ा गया था दोस्तों? तो आपको बोले हैं कि दोस्तों कि जो हम लगातार जो है पंद्रह सौ छब्बीस, सत्ताईस, पंद्रह सौ सत्ताईस, पंद्रह सौ अट्ठाईस, पंद्रह सौ उनतीस जो है चार युद्ध लड़ा गया था, लगातार लड़ा गया था दोस्तों। वो जो आपको जो कन्फ्यूजन होता था किसके किसके बीच लड़ा गया था, तो इसका जो है वीडियो जो है ऑलरेडी दोस्तों आप जो ट्रिक जो है अपलोड कर चुके हैं, वो ट्रिक आप देखिएगा दोस्तों। ट्रिक देखने के बाद दोस्तों आप जो है कभी नहीं भूल पाइएगा। बशर्ते जो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों। ट्रिक जो है हम नीचे जो है आपको जो है मेरे यूट्यूब पर जो अपलोड किया गया है पानीपत का जो है जो है युद्ध लड़ा, जितना भी युद्ध लड़ा गया था उसके जो है हम ऑलरेडी यूट्यूब जो है अपलोड जो है ट्रिक चढ़ा दिए थे, वो जाकर आप देख सकते हैं। तो घाघरा के युद्ध पंद्रह सौ उनतीस में हुआ था दोस्तों, वो किसके किसके बीच हुआ था? ऑप्शन नंबर सी यानी जो है बाबर और अफगानों के बीच जो है घाघरा का जो है जो है घाघरा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में युद्ध हुआ था। फिर देखना है इक्कीस नंबर में मध्यकालीन इतिहास में वह पहला कौन सा युद्ध था जो जल एवं थल दोनों पर लड़ा गया था? तो आंसर हो जाए दोस्तों आपको जो है घाघरा के युद्ध जो आपको जो है पंद्रह सौ उनतीस में जो हुआ था उस समय जो है जल जल एवं थल यानी दोस्तों पानी के पानी पर पानी के अंदर भी हुआ था दोस्तों और जो है पानी के बाहर भी दोनों लड़ाई लड़ा गया था। देखना बाईस नंबर में किस युद्ध में बाबर ने पहली बार तिलुगमा युद्ध नीति एवं तोपखाना का प्रयोग किया गया था? तो किस युद्ध में दोस्तों बाबर ने जो है पहली बार जो है तिलुगमा युद्ध दोस्तों नीति एवं जो है तोपखाना का युद्ध का प्रयोग किया गया था दोस्तों? तो बाईस ऑप्शन नंबर बाईस को हो जाए दोस्तों जो है पानीपत का प्रथम युद्ध जो हुआ था उस समय पंद्रह सौ पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में जो प्रथम युद्ध हुआ था पानीपत का, उस समय दोस्तों आपको जो है तिलुगमा युद्ध नीति का हुआ था एवं तोपखाना का प्रयोग किया गया था।
फिर देखना पच्चीस नंबर में किस युद्ध में बाबर ने जिहाद धर्म युद्ध का नारा दिया तथा युद्ध जीतने के बाद जो है गाजी धर्म योद्धा की उपाधि धारण की। तो पच्चीस के ऑप्शन नंबर हो दोस्तों आपको जो है खानवा के युद्ध यानी कि पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में खानवा का युद्ध हुआ था, उस समय जो तो बाबर को जिहाद धर्म युद्ध का नारा दिया था तथा युद्ध के जीतने के बाद जो है गाजी धर्म योद्धा की उपाधि इन्हें धारण किया गया था। फिर देखना छब्बीस नंबर में कि बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी बाबरनामा किस भाषा में लिखी गई थी। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन दोस्तों, जितना भी क्वेश्चन हम बता रहे हैं बहुत ज़्यादा वीवीआई है, तो वीडियो को पूरा देखेगा क्योंकि आप जो है वीडियो भगाएगा नहीं, क्योंकि एक भी क्वेश्चन छूट जाता है बाबर से दोस्तों तो आपको जो है सारा पानी पर फेर जाएगा, बशर्ते वीडियो को पूरा देखिएगा। फिर देखना इसमें जो दिया गया है बाबर ने जो अपना कथा जो है अपनी आत्मकथा लिखी थी तुजुक ए बाबरी जिसको बोलते हैं बाबरनामा के नाम से भी जाना जाता है, तो वो किस भाषा में लिखा गया था? तो ऑप्शन नंबर सी यानी जो है तुर्की भाषा में लिखा गया था। कौन भाषा में? तो तुर्की। देखेंगे हम तेईस नंबर में आपके लिए मध्यकालीन भारत में निम्नलिखित में से किसने पहली बार तोपों का इस्तेमाल किया था? तो मध्यकालीन जो भारत में हुआ था दोस्तों पहली बार जो तोपों का इस्तेमाल किया गया था वो कौन किए थे? तो आपको ऑप्शन नंबर हो जाए दोस्तों बी यानी जो है बाबर ने किए थे, पहली बार जो है तोपों का इस्तेमाल किए थे। फिर देखना है चौबीस नंबर में बाबर के दो प्रसिद्ध तोपचियों निशानेबाज का क्या नाम था जिनके पानीपत के प्रथम युद्ध में भाग लिया था? तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा दोस्तों बी यानी जो उस्ताद अली एवं मुस्तफ़ा ने थे। कौन थे? उस्ताद अली एवं मुस्तफ़ा जो थे, जो कि उस्ताद अली थे तोपचियो थे और निशानेबाज के नाम से जाना जाता था, मुस्तफ़ा नाम जाने जाते थे। फिर देखना सत्ताईस नंबर में बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा की रचना तुर्की भाषा में की, बाद में उनका अनुवाद फारसी में किसने किया था? तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन दोस्तों आपको जो है बाबर ने जो आत्मकथा लिखा था बाबरनामा, उनका भाषा जो शुरू में किया था दोस्तों जो तुर्की में किया गया था, उसके बाद जो है उसके बाद जो दोस्तों अनुवाद किया था फारसी में वो किसने किए थे? तो ऑप्शन नंबर हो दोस्तों ए यानी जो है अब्दुल अब्दुल रहीम खान खाना किसने किए थे? अब्दुल रहीम खान खाना जो है इन्हें जो है फारसी में जो है अनुवाद किए थे। फिर देखना अट्ठाईस नंबर में बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा में किसको भारत का सर्वोच्च शक्तिशाली शासक बताया था? तो ऑप्शन नंबर सी यानी दोस्तों कृष्णदेव राय को बताया था। किस बताया था? तो कृष्णदेव राय को जो है शक्तिशाली शासक बताया था। फिर देखना उनतीस नंबर में उदारता के कारण बाबर ने किस नाम से जाना जाता था? तो उदारता के कारण दोस्तों बाबर ने जो है किस नाम से जाना जाता था? तो आपका ऑप्शन नंबर हो जाए दोस्तों बी यानी जो है कलंदर के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? तो कलंदर के नाम से जाना जाता है। हम आपसे बार बार एक ही रिक्वेस्ट करें दोस्तों कि मेरे वीडियो पर आप नए हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ऐसा आप जो है ऐसा ऐसा क्वेश्चन देखना चाहते हो दोस्तों जो आपके लिए कंपटीशन के हर एक कंपटीशन के लिए जो लाभदायक हो, टोनी की तरह हो, तो मेरे चैनल पर आप नए हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूले। और दोस्तों वीडियो को जो है लाइक करना ना भूले दोस्तों। आप वीडियो को इतना शेयर कीजिए, इतना शेयर कीजिए दोस्तों, हम आपके लिए थोड़ा इतना मेहनत करते हैं कि आप मेरे लिए थोड़ा सा मेहनत कीजिए दोस्तों कि वीडियो को जो है कम से कम जो है पाँच लोगों के साथ जो है शेयर करना ना भूलें, जो आपको जो है कंपटीशन के लिए तैयारी कर रहा है। फिर तीस नंबर में जो है मुंबई जो है मुंबई यान दोस्तों क्या जो है मुंबई यान नामक जो है पदशैली का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो ऑप्शन नंबर सी यानी दोस्तों बाबर के नाम से जाना जाता है। किसे किसे जाता था? बाबर के नाम से जाना जाता है। फिर इकतीस नंबर में बाबर ने सर्वप्रथम पदशाह की पदवी धारण कब की, की यानी कि जो है पदवी धारण की थी तो किसी किस, किसने की थी? तो ऑप्शन नंबर हो दोस्तों बी यानी जो है काबुल में किए थे। कहाँ किए थे? तो काबुल में किए थे। फिर देखना बत्तीस नंबर में बाबर की मृत्यु 1530 ईस्वी में दोस्तों हुआ था। तब बाबर की मृत्यु जो 1530 ईस्वी में हुआ था, तब दोस्तों इसमें देखना है तो कब हुआ था, सॉरी कहाँ पर हुआ था दोस्तों, तब हो जाए दोस्तों आपको जो है ऑप्शन नंबर बी यानी जो है लाहौर में हुआ था, जो अभी फिलहाल जो है पाकिस्तान में जो है पाकिस्तान में पड़ता है। तो बाबर की मृत्यु जो है पंद्रह सौ जो है तीस में हुआ था दोस्तों, जो पंद्रह सौ तीस में हुआ था लाहौर में हुआ था। तो आपको पहले बताएं दोस्तों कि बाबर ने जो है पर जो है चार युद्ध जो है प्रमुख लड़े गए थे, पंद्रह सौ छब्बीस में, पंद्रह सौ सत्ताईस में, पंद्रह सौ अट्ठाईस में, पंद्रह सौ उनतीस में और पंद्रह सौ तीस में जो है इनको जो है मृत्यु हो गया था दोस्तों। इसका ऐसा हम ट्रिक जो है अपलोड किए दोस्तों, अगर जो नहीं देखे तो आप बार बार आपसे एक ही रिक्वेस्ट करते दोस्तों कि ट्रिक आप जानते हैं दोस्तों तो अच्छी बात है, नहीं जानते दोस्तों तो मेरे जो है चैनल पर दोस्तों मेरा वीडियो अपलोड किया गया दोस्तों ट्रिक का, वहाँ पर जाकर आप जो है सर्च कर सकते हैं, आप जो वहाँ पर दोस्तों आपको जो है मिल सकता है दोस्तों, आप जाकर वहाँ पर देख सकते हैं और जो है वीडियो को शेयर कर, कर सकते हैं। फिर ना तीस नंबर में किस युग शासक जो है किस मुगल शासक दोस्तों किस मुगल शासक के शव को पहले आगरा के आरा जो है आराम बाग में दफनाया गया, बाद में काबुल में उनका जो है द्वारा चुने गए स्थान पर दफनाया गया। तो बहुत ही भीड़ दोस्तों, बहुत ज़्यादा भीड़ है, कोई भी ऐसा शासक नहीं था जिन्हें जो है सबको दोस्तों पहले आगरा में जो है जो है आराम बाग में दफनाया गया था, उसके बाद में जो है काबुल में उनको जो है चुने गए स्थानों पर जो उनके जो है दफनाया गया था। तब कौन थे दोस्तों? तो ऑप्शन नंबर हो जाए दोस्तों आपको जो है बाबर। क्या दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी जो है बाबर को किया गया था दोस्तों। तो आज का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों हम जो है आपको तैंतीस क्वेश्चन तो बताएं दोस्तों, इससे हम बात करें दोस्तों, इससे बाहर आपको बाबर के क्वेश्चन जितना भी दे देगा, कोई, कोई भी एग्जाम में दे देगा दोस्तों, हमसे बार हम आपसे बार बार करते हैं दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन बाहर आपको देने वाला नहीं है। बस दोस्तों वीडियो को आपको एक बार नहीं समझ में आता दोस्तों, दोबारा देखिए, दोबारा देखिए, चार चार बार देखिए दोस्तों। उसके बाद देखने के बाद दोस्तों आपको जो है वीडियो को जो है शेयर करना ना भूले दोस्तों। अगर जो आपको याद नहीं होता दोस्तों वीडियो को देखकर जो है लिखिए कॉपी पर, और जो है लिखने के साथ दोस्तों आपको जो है दो तरह से याद हो जाता है, या तो आप लिखने के बाद याद होता है, उसके बाद जो है बोलने के बाद जो रिपीट होता याद होता है दोस्तों। तो वीडियो को इतना रिपीट जो है शेयर कीजिए दोस्तों, इतना शेयर कीजिए दोस्तों कि एक भी जो स्टूडेंट जो है जो इस वीडियो से जो है वंचित नहीं रह पाए दोस्तों। आपसे एक ही आग्रह कर दोस्तों कि वीडियो कम से कम जो है पाँच लोग को जो है शेयर कीजिए, अपने लिए मेरे लिए थोड़ा सा मेहनत किए दोस्तों, तो मेरे लिए कीजिए दोस्तों। तो चलते हैं दोस्तों, हम जो है आपको जो है एन टी पी सी की भी तैयारी करवा दें दोस्तों। अगर आप रेलवे एन टी पी सी की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, या आपके आसपास में जो भाई एवं बहनें तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, उसके लिए जो है one line fifty one question हम जो लेकर आते हैं दोस्तों, जो यूट्यूब पर कहीं भी सर्च कीजिए दोस्तों आपको नहीं मिलने वाला है। तो चलते दोस्तों हम जो है अगले वीडियो में मिलेंगे दोस्तों, तब तक दोस्तों जय हिंद जय भारत।